नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिजीत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे YouTube channel MasterMind Tech में। दोस्तों हमारी जो मोटरसाइकिल होते हैं, चाहे वो किसी भी कंपनी के हो, उसमें जो डिस्क ब्रेक लगा होता है फ्रंट डिस्क ब्रेक, उसमें दोस्तों ये वाली प्रॉब्लम आती है। ये जो डिस्क ब्रेक है ये एकदम हार्ड हो जाता है और अपनी जगह पे आता नहीं। ये देखो इसमें प्ले आ जाता है और दोस्तों इसकी वजह से जो हमारी ब्रेक लाइट है वो चालू रहती है। ये देखो इस ब्रेक लाइट में ब्लिंकर लगा हुआ है और ये चालू रहती है, ये ऑलवेज ऑन रहती है इसके कारण। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए दोस्तों हमें ये डिस्क ब्रेक होता है उसका जो सिलेंडर होता है उसका किट चेंज करना होता है। ये दोस्तों सिलेंडर का किट मैंने लाया है। ये दोस्तों 161 रुपीज़ का आता है बजाज का ओरिजिनल। इसमें दोस्तों बजाज की गाड़ियों में बजाज एंड्योरेंस और TVS ये दो कंपनी के डिस्क ब्रेक यूज़ करती है। तो दोस्तों आपकी गाड़ियों में जो कंपनी का डिस्क ब्रेक है उसी कंपनी का किट हमें ले आना पड़ता है। दोस्तों ये कैसे चेंज करते हैं ये मैं अभी आपको बताने वाला हूँ।
सब्सक्राइब करें MasterMind Tech चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे टेक्निकल वीडियो सबसे पहले।
डिस्क ब्रेक का जो लीवर होता है वो हमें निकाल के लेना है। ये दोस्तों इसके 8 नंबर के 2 बोल्ट होते हैं, वो हमें निकाल के लेना है। इसके लिए दोस्तों ये जगह पर भी हम काम कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, डिस्क ब्रेक का जो ऑयल होता है वो अगर कलर पे गिर गया तो उधर दाग लग जाता है, वो दाग वो जो जाता नहीं है। इसके कारण हमें दोस्तों जब भी डिस्क ब्रेक का काम करना है तो डिस्क ब्रेक का जो पूरा सिलेंडर है वो निकाल के ही काम करना है हमें। तो दोस्तों इसलिए मैं ये 8 नंबर के 2 बोल्ट निकाल के पूरा डिस्क का लीवर और ये जो सिलेंडर है वो दोनों बाहर निकाल के ले लूँगा। ये देखो ये दोस्तों निकल गया, ये दोनों पिन निकाल के ले लेनी है। और दोस्तों ये निकालूंगा तो ऑयल गिरेगा इधर, तो वो दोस्तों ऑयल गिरने के लिए इधर मैं कपड़ा वगैरह कुछ लेके आता हूँ और ये निकालते कैसे वो आपको दिखाता हूँ। निकाल के लेना है। 14 नंबर का नट होता है, 14 नंबर का रेगुलर स्पैनर या फिर बॉक्स स्पैनर या फिर रिंग स्पैनर, किसी भी स्पैनर से ये निकल जाता है। तो दोस्तों इसमें 2 वॉशर होते हैं, वॉशर हमें रख देने हैं, ठीक है। अभी दोस्तों ये खोलते हैं हम और उसका किट कैसे चेंज करते हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ। हमें ये जो ब्रेक लीवर है ये निकाल के ले लेना है। इसके लिए जो नीचे 10 नंबर का नट होता है वो निकालना है और उसके ऊपर दोस्तों ये माइनस वाला स्क्रू होता है।
ये ब्रेक लीवर निकल गया। और ये दोस्तों इसके ऊपर रबर वगैरह होता है, ये टूट गया है पूरा, ये देखो। और दोस्तों अब इसमें जो ऑयल है वो हमें निकालना है। इसके लिए हम जो प्लस वाला स्क्रू ड्राइवर है उससे ये दो स्क्रू मैं निकाल के ले लूँगा। ये देखो दोस्तों इसमें ऑयल होता है। ये दोस्तों ऑयल भी काफ़ी गंदा हो गया है, ये देखो। इसलिए दोस्तों ऑयल चेंज करना पड़ता है। अगर आपको पता नहीं कि डिस्क ब्रेक का ऑयल कैसे चेंज करते हैं तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, ऊपर नोटिफिकेशन आया होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो कि ये डिस्क ब्रेक का ऑयल कैसे चेंज करते हैं। दोस्तों ये मैं ऑयल बाहर फेंक के आता हूँ और आगे का वीडियो आपको दिखाता हूँ। इसका ऑयल हमने निकाल दिया और आप देख सकते हो अंदर देखो ये कितनी गंदगी है, ये देखो। इसके कारण भी डिस्क ब्रेक में बहुत सी बार प्रॉब्लम होता है। इसलिए दोस्तों ये डिस्क ब्रेक का ऑयल है वो चेंज करना चाहिए हमें, ठीक है। अभी ये हम साफ करेंगे, अंदर का जो किट होता है वो पहले निकाल के लेते हैं। दोस्तों उसमें ये जो लॉक होता है इसके लिए एक स्पेशल पकड़ भी आती है, या आपके पास नहीं है तो आप कैंची से भी निकाल सकते हो। अभी मेरे पास भी नहीं है तो मैं अभी कैंची से आपको कैसे निकालते हैं ये दिखाता हूँ। ये देखो कैंची से और स्क्रू ड्राइवर से आप निकाल सकते हो। ये दोस्तों इसमें दो ये है, ये देखो ये निकल गई। और दोस्तों अंदर का किट निकालने के लिए हमें इस तरफ से ऐसा कुछ डाल के लेना है और ये ऐसे निकालना है। ये देखो दोस्तों ये पुराना वाला पिस्टन दोस्तों ये डस्ट वगैरह बहुत ही अंदर, इसके लिए जाम हो गया था। दोस्तों अभी ये हम डीजल से या फिर केरोसिन से पूरा साफ करके लेंगे, ठीक है। अभी ये डीजल है मेरे पास, इसे मैं पूरा साफ करके लेता हूँ टूथब्रश की मदद से।
ये दोस्तों मैं साफ करके ले लेता हूँ, तब तक ये वीडियो पॉज कर देता हूँ। दोस्तों ये पूरी तरह क्लीन कर दिया है। ये जो दाग दिख रहे हैं वो रस्ट आ गई है, ये कुछ गंदगी नहीं है। और अंदर से भी जो गंदगी थी इस सिलेंडर में वो भी हमने क्लीन करके ले लिए। अब दोस्तों हम नया किट डालने वाले हैं। ये देखो ये नया किट है, master cylinder का किट है ये। 161 रुपीज़ कीमत है इसकी, इंड्योरेंस कंपनी का। दोस्तों ये अभी ऐसे डालने हैं, मैं आपको बताता हूँ। इसमें दोस्तों आपको ग्रीस मिलता है। ये ग्रीस आप, ये जो पिस्टन है इसका, इसको थोड़ा सा लगाना है। स्प्रिंग ऐसी बैठती है। ये दोस्तों जाम बैठनी चाहिए, इस तरफ से बिठाओगे तो ये गलत है, ये ऐसी टाइट बैठनी चाहिए एकदम। ये देखो, और ये ग्रीस हमें इस पिस्टन को लगाना है थोड़ा सा इसमें से। ये देखो ये ठीक से लगा के लेना है। ये पिस्टन हमें अंदर डालना है। ये देखो ये स्क्रू ड्राइवर से वगैरह हमें दबा के लेना है। ये देखो ये ठीक से काम कर रहा है अभी। और दोस्तों उसके ऊपर जो लॉक है, ये लॉक हमें लगा के लेना है। ये लॉक भी इसके साथ नया मिलता है, ये भी मैं अभी लगा के लेता हूँ। दोस्तों ये लॉक मैंने लगा के लिया। इसके ऊपर दोस्तों ये एक होता है रबर और उसके अंदर एक स्टड होता है, वो हमें लगा के लेना है। ये दोस्तों रबर के लिए इधर एक खांच होती है, उसमें दोस्तों ये बैठ जाता है। ये देखो ये अभी बैठ गया। और दोस्तों वर्किंग भी हो रहा है। दोस्तों अब ब्रेक का जो लीवर होता है वो हम साफ करके ले लेते हैं। दोस्तों इस पर भी थोड़ा सा ग्रीस लगा के लेते हैं। और दोस्तों ये जो स्टड बैठता है उसमें भी थोड़ा सा ग्रीस डाल के लेते हैं। और दोस्तों ये वाला स्क्रू लगा के लेते हैं। दोस्तों ये स्क्रू लगाने के बाद जो हमारा ब्रेक का किट हमने चेंज किया है, वो कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों ये लगा के हमें ऑयल डाल के एयर निकाल के लेनी है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि एयर कैसे निकालते हैं, ठीक है। ये लगा के ले लिया मैंने। अब सिर्फ दोस्तों 10 नंबर का ये नट लगाना है मुझे। और आप देख पा रहे होगे, ये देखो ये ब्रेक है पूरा अपनी जगह जा रहा है, पहले जैसा अटक रहा था वैसे अटक नहीं रहा है। ये देखो एकदम परफेक्ट हो गया है और एकदम स्मूथ हो गया है। ये देखो अब ऑयल डाल के मैं आपको पूरी एयर वगैरह निकाल के दिखा। दोस्तों ये पूरा फिटिंग हमने किया है जैसे हमने निकाला था, जो 8 नंबर के 2 बोल्ट निकाले थे और इधर का एक 14 नंबर का एक वॉल टाइप नट आता है वो भी हमने निकाला था, ठीक है। वो लगा के लिया है पूरा टाइप, 2 वॉशर डाल दिए दोनों साइड, ठीक है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। जब भी हम ऑयल डालेंगे तब तक ये ब्रेक ऑपरेट नहीं होगा। तो दोस्तों .4 ही ऑयल डालना है हमें। ये देखो ये कैस्ट्रॉल का .4 ऑयल है दोस्तों, पुराना था मेरे पास, वही मैं डालूंगा अभी इसमें। दोस्तों जो डिस्क ब्रेक है उसमें बहुत से यूट्यूबर्स में भी मैंने देखा कि .3 ऑयल डाला है, लेकिन .3 कभी भी नहीं डालना है हमें, .4 ही डालना है। क्योंकि .3 डालेंगे तो बहुत सी प्रॉब्लम आ जाते हैं। ये दोस्तों ब्रेक ऑयल डालने के बाद जो एयर निकालनी होती है, ये स्मूथली हम ये जो लीवर है ये ऑपरेट करते हैं तो यहाँ से एयर निकलती है। ये देखो ये निकलेगी। नीचे से आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, यही आपको 20 या 30 बार ऐसे ही करोगे ना तो ये निकल जाएगी पूरी। रुक रुक के ऐसा करना है क्योंकि हमने यहाँ से निकाला है, पाइप में अभी एयर नहीं है, थोड़ी सी एयर है, ये निकल जाती है ऐसे करने से। तो दोस्तों मैं ऐसा एक 30 या उससे ज़्यादा भी लग सकता है, ये ऐसा करके लेता हूँ और उसके बाद जब भी हमारा लीवर टाइट आएगा तब आपको दिखाता हूँ। अब लीवर टाइट आ गया है और अब भी थोड़ी एयर निकल रही है। देखो इधर बबल, ये देखो, ये पूरा हमें प्रेस करके छोड़ देना है, उससे एयर निकल जाती है। इससे एकदम इजी है एयर निकालना। जब तक एयर निकालनी बंद नहीं हो जाती तब तक समझने का अभी तक प्रॉपर नहीं हुआ है। ये देखो अभी एयर निकालना बंद हो गया और जो ब्रेक है ये भी अच्छी तरह ऑपरेट हो रहा है। ये देखो जैसे ओरिजिनल था वैसे ऑपरेट हो रहा है। दोस्तों अब इसमें जो रबर वगैरह था, ये रबर ये हमें लगा के लेना है। सॉरी दोस्तों, ये सॉरी ऐसे ही था, और इस पर ये लगा के मैं अभी 2 स्क्रू इसमें लगा के ले लूँगा। दोस्तों अब ये पूरा फिट करके ले लिया है हमने। अब दोस्तों ब्रेक इसका एकदम स्मूथली ऑपरेट हो रहा है और अपनी जगह जा रहा है। ये देखो ज़रा भी इसमें प्ले नहीं है। दोस्तों अब लाइट भी ठीक से ऑपरेट हो रही है। अब मैं पीछे से आपको लाइट दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों ये अभी लाइट बना है, जैसे ही मैं ब्रेक दबाऊंगा लाइट चालू होती है, जैसे ही छोड़ूंगा लाइट बंद हो गई। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल है MasterMind Tech, उसे आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो मैं आपके लिए इस चैनल पे डालता रहूँगा। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।